माध्या प्रदेश में बीजेपी 2023 की तयारी में तो जुट गई है लेकिन उसके अपने ही चुनौती बन सकते हैं या यूं कहें कि वही रहा के कांटे बन सकते हैं क्यूं और कैसे देखे पूरी रिपॉर्ट दो हजार तेश में बीजेपी की रहा में रोड़ा पुरानी निता बन सकते हैं कांटा जो कभी बीजेपी के कद्नावर निता माने जाते थे जो कभी कैबिनेट के हिस्सा थे अब वही पार्टी की रहा में रोड़ा बन सकते हैं सत्ता के रास्ते में कांटे बिछा सकते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि सिंध्या और उनके समर्तकों के आने से दिगजों के समीकरण बिगड़े हैं या यूं कहें कि उनका राजने तक भविश्य ही खत्रे में हैं। पार्टी के लिए बड़ी चुनोती होगी। यही खत्रा पार्टी को भी सता रहा है और राजनेत गलियारों में भी इसकी चर्चा हो रही है। प्रणुक दे हैं और सब मान्नी मोदी जी का जो मूल मंत्र है सबका साथ सबका विकात और सबका विट्वा उसको लेकर हम जनता के भी जाते हैं। अब भारती जनता पार्टी के वो नेता जो जमीनी नेता थे जिनों अपनी जिंदगी खपा दी भारती जनता बार्टी में वाज कांग्रेसे नेताओं के आसपास भूम रहें। जो सालों तक कांग्रेस में रहें और आज कांग्रेस को दोका देकर बीजेपी के सिर्मोर बने हुए हैं। ये बात अब भारती जनता पार्टी के जो मूल कारकरता हूं की दले नहीं उतर रही है। इसका खामिया जा भूत तगड़ा भारती जनता पार्टी को 2023 के चुनाओं में सत्पा खोकर चुकाना पुड़े। दरसल 2020 में जब सिंध्या अपने समर्थकों के साथ आये थे तब जैभान सिंग पवया, गौरी शंकर शेजवार, जैंत मलया, दीपक जोशी समे 17 ऐसे दिगज थे जिनके राजनितक भविश्य खत्रे में आ गया था। इन्हें अपने सीट सिंध्या समर्थकों के लिए छोड़नी पड़ी थी चूकि अब इन सीटों पर सिंध्या के समर्थक काबिज हैं और सेटिंग विधायक होने के नाते उनका टिकट काटना पार्टी के लिए मुश्किल होगा, ऐसे में पार्टी बीच का रासा कैसे निक रही है, वहीं बीजेपी के लिए ये बहुत बड़ी चुनोती है, पिछले चुनाओं में बीजेपी अकेली लड़ी थी और हारका सामना करना पड़ा था, उसके बाद कांग्रेस का एक गुट सिंध्या गुट उनके साथ आया और उन्होंने सरकार बनाई बीजेपी के सामने चुनोती ये है कि पुराने निताओं को कैसे सेट किया जाए, पार्टी भले ही दावा कर रही है कि सब कुछ ठीक है और सभी निता साथ हैं, लेकिन निकाय चुनाओं में जिस सरा के नतीजे दिखे, उससे भीतर घात के आशंका को सिरे से खारिच नहीं कर सकती है, क्योंकि टिकट नहीं मिलने के सिती में उनके निर्दलिये या फिर कॉंग्रेस में जाने का खत्रा भी बना रहेगा, अगर ऐसा हुआ तो बीजेपी की रहा मुश्किल हो सकती है। अगर उन्हें वो पार्टी में टिकट देती हैं, तो जो पुराने भारती जन्ता पार्टी की जमिनी नेता है या जो बरसों से काम कर रहे हैं, अगर उनका टिकट करता है, तो कहीं ने कहीं पार्टी के लिए बड़ा नुकसान उन्हीं नेताओं के दोरा किया जा सकता है। अब देखने वाला वक्त ही बता है कि बारती जनता पार्टी किस तरीक से टिकट बटवारा करती है और वहीं बारती जनता पार्टी क्याना है कि बारती जनता पार्टी एक परिवार की तरह काम करती है मितले जुपता टीम न्यूज स्टेट खबर तो ये है कि ग्वालिर चंबल महा कौशन में जादा चुनाती है क्योंकि जादा तर पूर विधायकों की सीटे यहीं है निकाय चुनाओं में दोनों संभागों में छटका लगा है शायद इसलिए बीजेपी एलर्ड भी हो गई है